Hello everyone, welcome back to this analysis video. So कल है थर्सडे एंड कल के लिए nifty एंड bank nifty में क्या ट्रेड्स बन रहे हैं, कहाँ पे बाइंग जोन्स हैं एंड कहाँ पे सेलिंग जोन्स हैं, कल के लिए मेरा क्या trade प्लान रहने वाला है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में हमेशा की तरह बताने वाला हूँ। सो ध्यान से देखना इस वीडियो को, क्योंकि जो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा यही सारे कल मैं ट्रेड्स लूँगा। तो बाद में मुझे मत बोलना कि मैंने आपको trade लेने से पहले नहीं बताया, सब कुछ मैं आपको पहले ही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो कल के लिए मेरा क्या प्लान है उससे पहले एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि आज क्या हुआ था। सो, आज के लिए भी मैंने कल वीडियो डाली थी, राइट। आज के लिए रात को मैंने कल ये वाली वीडियो डाली थी, तो I hope आप सब ने देखी होगी और जिन्होंने भी देखा होगा तो इसके अकॉर्डिंग जो अपने ट्रेड्स बने थे, तो ये अपना हुआ था। सबसे पहले bank nifty में सुबह सुबह ये वाला trade बना था जिसमें अपना एक छोटा सा स्टॉप लॉस हिट हो गया था इसमें, तो मेरा ढाई सौ रुपये का पर लॉट का बहुत ही छोटा सा एक लॉस देखने को मिला। फिर सेकेंड trade जो अपना बना था nifty में, ये वाला पुट का trade बना था। मैंने आपको ये लेवल दिया था जहाँ पे कॉल वालों को ट्रैप करके पुट का हमें trade लेना था। तो यहाँ पे मैंने पहले जब नीचे क्लोजिंग मिली तो यहाँ पे मैं मुझे लग नहीं रहा था कि मार्केट आएगा, तो मैं वेट कर रहा था एक सस्टेन करने का, मैं यहाँ पे वेट कर रहा था एंट्री के लिए, बट मार्केट तुरंत ऊपर चला गया, लेकिन वापस फिर से नीचे आ गया और क्लोजिंग दे दी। तो इस बार सेकेंड कंफर्मेशन मिल गई, तो फिर मैंने यहाँ पे एंट्री ली थी। बट हाँ, बहुत अच्छा भले ही प्रॉफिट हुआ था इसके अंदर, I mean जो टारगेट है वो बहुत अच्छा दिया था मार्केट ने, 80 पॉइंट्स का मूव दिया था, बट फिर भी प्रॉफिट बहुत अच्छा नहीं हुआ। हज़ार रुपये के आसपास पर लॉट इस वाले trade में प्रॉफिट हुआ था और कुछ नहीं हुआ। तो ये अपना एक काफ़ी अच्छा सा प्रॉफिटेबल डे आज भी क्लोज हुआ। हाँ, और ये वाला जो पूरा वीक है ऐसे ही छुट्टियों में बीत गया। आपको बताइए कि फ्राइडे को भी मार्केट ऑफ रहेगा, तो थोड़ा सा इसी हिसाब से कल का जो है इस वीक का लास्ट, इस वीक का, इस मंथ का प्लस इस फाइनेंशियल ईयर का कल अपना लास्ट trading डे रहेगा, राइट। तो डिस्कस करते हैं कि कल nifty में एंड bank nifty में क्या प्लान बन रहा है। अच्छा, मैंने क्रिप्टो का भी trade आपको दे दिया है, देख लेना जो लोग भी क्रिप्टो में हैं, क्रिप्टो के प्राइवेट ग्रुप में जो भी हैं, तो trade मैंने शेयर कर दिया। बिटकॉइन का काफ़ी अच्छा एक trade बन रहा है, वेट कर रहा हूँ मैं एंट्री का, सो देख लेना। और जिनको ज्वाइन करना है तो ये ग्रुप BullScout क्रिप्टो ग्रुप ये सबके लिए फ्री है, जिनको भी ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने आपको दे रखा है, तो वहाँ पे देख लेना और उससे ज्वाइन कर लेना। लास्ट में डिस्कस करेंगे इसके बारे में क्या है चीज़ें, जिनको भी जानना है। और Delta Exchange इंडिया के बारे में भी आप लोगों ने बोला था वीडियो बनानी है, तो वो मैं बना चुका हूँ और कल शायद मैं उसको पोस्ट करूँगा, ठीक है। तो देख लेना अच्छे से, उसमें सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने, आ, समझ में आ जाएगा आपको, राइट। तो क्रिप्टो के लिए भी लास्ट में डिस्कस करेंगे। पहले बात करते हैं कि nifty bank nifty का कल का क्या प्लान है। देखो, सबसे पहले बात करें अगर हम nifty की, सो nifty में आ, जो है हमारे ये लेवल्स हैं। सबसे पहला जो अपना trade बन रहा है ये वाला लेवल है, 22,097 का लेवल है।
अगर इस लेवल के ऊपर कहीं भी यहाँ पे ओपन होता है, कहीं भी अगर ओपन होता है एंड अगर इस लेवल के नीचे आके क्लोजिंग देता है कल nifty, इस लेवल के नीचे आके अगर कैंडल क्लोज होती है, सो मैं यहाँ पे पुट का trade नहीं लूँगा, मैं वेट करूँगा वापस इस लेवल के ऊपर आके क्लोज होने का। और अगर इस लेवल के ऊपर आके फिर से क्लोजिंग मिलती है सो इस पॉइंट पे मैं लूँगा कॉल बाय का trade, जिसका मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा ये लेवल एंड सेकेंड टारगेट रहेगा मेरा ये लेवल। सो फर्स्ट टारगेट है twenty two thousand one double four का एंड जो अपना फाइनल टारगेट है twenty two thousand one nine two का। देखो फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट का मतलब ये हो कि, होता है कि फर्स्ट टारगेट पे मैं एटी परसेंट क्वांटिटी अपनी बुक करूँगा, राइट। जितने भी ट्रेड्स होते हैं सब में दो टारगेट जिनमें भी बताता हूँ मैं, तो उसका मतलब होता है कि फर्स्ट टारगेट पे एटी परसेंट क्वांटिटी मैं बुक करूँगा एंड सेकेंड टारगेट पे मैं बाकी बचे हुए ट्वेंटी परसेंट टारगेट जो लॉट साइज़ है वो इस वाले सेकेंड टारगेट के लिए मैं ट्रेल करूँगा स्टॉप लॉस एंट्री पे लगा के। तो एटी परसेंट फर्स्ट टारगेट पे हमने बुक कर लिया, बाकी ट्वेंटी परसेंट ट्रेल किया हमने सेकंड टारगेट के लिए स्टॉप लॉस एंट्री पे लगा के। तो ये हो गया अपना पहला trade. नाउ सेकंड trade क्या बनेगा उससे पहले एक चीज़ बता दूं। देखो अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है option trading की, price action की, अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है तो बिल्कुल भी इस वीडियो को फॉलो मत करना, बिल्कुल भी इसके बेस पे trade मत करना। बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। एंट्री कैसे लेनी है, कब लेनी है, स्टॉप लॉस क्या रहेगा, सही तरीके से you know right time क्या है, ये चीज़ें पता होना चाहिए। स्ट्राइक प्राइस आपको सही कौन सा लेना है, तो ये चीज़ नहीं पता है तो आपका कोई मतलब नहीं होता trade करने का, राइट। तो पहले बेसिक चीज़ें सीखो, कैसे भी सीखो। मुझसे अगर सीखना है तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हो, वेबसाइट पे चले जाना BullScout डॉट इन, यहाँ से रजिस्टर कर सकते हो। Basic to advance A to Z सारी चीज़ें मैं सिखाता हूँ ऑफकोर्स उसके अंदर। इसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ से देख लेना। और क्लासेज जो है तीस मार्च से, सैटरडे से, मतलब परसों इसी वाले सैटरडे से स्टार्ट होने वाली है, तो जिनको भी ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। एंड अब डिस्कस करते हैं सेकंड trade का। तो इस वाले लेवल पे मैंने आपको बताया कॉल का trade अपना बनेगा, किस तरीके से बनेगा बता, मैंने आपको बता दिया। उसके बाद जो अपना ये वाला लेवल है twenty two thousand one nine two का, सो अगर मान लो यहाँ पे कहीं ओपन होता है और अगर इस लेवल को ऊपर ब्रेक करता है और कैंडल अगर इस लेवल के ऊपर आके क्लोज होती है, सो मैं यहाँ पे कॉल का trade नहीं लूँगा, मैं वेट करूँगा इस लेवल के नीचे आके क्लोज होने का। और अगर इस लेवल के नीचे आके कैंडल क्लोज होती है सो मैं यहाँ पे लूँगा पुट बाय का trade, जिसका मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा ये लेवल एंड सेकेंड टारगेट रहेगा मेरा ये लेवल। सो फर्स्ट टारगेट है twenty two thousand one double four and twenty two thousand ninety seven का फाइनल टारगेट है। ध्यान रखना ये वाला लेवल अपना कॉल बाय का trade यहाँ पे बन रहा है, बाइंग जोन है, और ये वाला लेवल जो है अपना पुट बाय का trade बन रहा है, सेलिंग जोन है। लेकिन दोनों trade नहीं लेने हैं, जो भी इन दोनों में से पहले trade बनेगा ना, जो भी मार्केट पहले इन दोनों में से trade देगा वही वाला बस हमें trade लेना है, दूसरा फिर उसके बाद जो देगा वो नहीं लेंगे। तो अगर मान लो पहले हमारा पुट का trade बन गया तो फिर कॉल का trade नहीं लेंगे, और अगर मान लो पहले हमारा कॉल का trade मार्केट ने बनाया तो फिर उस केस में फिर पुट का trade नहीं लेंगे। दोनों में से कोई जो बनेगा पहले वही लेना है बस। तो ये हो गया अपना nifty का। bank nifty का डिस्कस करते हैं कि bank nifty में क्या है। तो देखो bank nifty का बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अ, जो भी मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। सो ध्यान से एक चीज़ ज़रूर नोट करना कि Telegram चैनल का लिंक मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, फर्स्ट लिंक है, उसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि अगर आप उस Telegram चैनल पर नहीं हो तो बिल्कुल भी फॉलो नहीं करोगे इस trade प्लान को, क्योंकि लाइव मार्केट में अगर कुछ भी मुझे अपडेट देना है, बात करनी है, कुछ बताना है, तो वहाँ पे मैं वो सारे अपडेट देता हूँ, तो उसको ज़रूर ज्वाइन करना अगर आप मेरे इस trade प्लान को फॉलो करने वाले हो, राइट। और ध्यान रखना कि मेरे नाम से काफ़ी सारे फेक अकाउंट्स बने हुए हैं, फेक बार बार मैं बोलता हूँ मेरे नाम से बहुत सारे, चाहे वो उसका नाम हो BullScout ऑफिशियल, चाहे उसका नाम हो BullScout वर्क, राइट, या फिर BullScout ऑफिस या BullScout कुछ भी हो, मेरा कुछ भी नहीं है। जिनके भी लिंक्स मैंने आपको इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं या फिर इस वेबसाइट पे, वही बस मेरा है। बार बार मैं बोल चुका हूँ, मेरे नाम से कोई भी अगर आपको अकाउंट हैंडलिंग सर्विसेज या फिर मेरे नाम से कोई भी आपको पेड कॉल टिप्स देने की कोशिश कर रहा है तो वो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना, इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में जो भी लिंक्स हैं वही बस मेरे हैं। Now bank nifty के लिए देखो, अगर मैं बोलूँ तो bank nifty के ट्रेड्स तो बन रहे हैं, बट थोड़ा रिस्की trade है, तो लाइव मार्केट में ऑब्जर्व करके लेना पड़ेगा, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे वीडियो में नहीं बताऊंगा bank nifty का trade, क्योंकि लाइव मार्केट में ऑब्जर्व करके लेना बहुत ज़रूरी है। आपको मैं बता दूंगा तो आप ले नहीं पाओगे, प्रॉब्लम होगी आपको एज अ बिगिनर। तो मैं अगर मेरा बनेगा, एंट्री मिलेगी अगर bank nifty में, तो मैं लूँगा और आपको बता दूंगा कि मैं कौन सा trade ले रहा हूँ और इसका रीज़न वगैरह बताऊँगा, बट मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी बताना सेफ नहीं है आप लोगों के लिए। आ, उसके बाद अगर हम बात करें क्रिप्टो की, तो देखो क्रिप्टो में जो क्रिप्टो का ये प्राइवेट ग्रुप है, तो जिनको भी ज्वाइन करना है क्रिप्टो का ये मेरा प्राइवेट ग्रुप, जहाँ पे मैं सारे क्रिप्टो के ट्रेड्स प्रोवाइड करता हूँ trade लेने से पहले। सो ये ग्रुप फ्री है सबके लिए, अगर आपको ज्वाइन करना है सो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, Crypto Private Group लिखा होगा। जब आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके पास ये फॉर्म ओपन होगा। यहाँ पे देखो Delta Exchange के दो वेरिएंट है, आपको पता लग चुका होगा अभी तक, तो दोनों में से जिस पे अकाउंट क्रिएट करना है कर सकते हो आप, आपकी मर्जी है। मेरा जो आप लोगों के लिए सजेशन रहेगा क्रिप्टो Delta Exchange का इंडिया वाला वर्जन जो सेकंड लिंक है, इस वाले लिंक से अकाउंट ओपन करना, ठीक है। और अगर आपका पहले से ही ग्लोबल वाले पे अकाउंट है लेकिन आप क्रिप्टो के मेरे ग्रुप में नहीं हो, सो अगर आप इस वाले लिंक से ज्वाइन कर रहे हो तो न्यू ईमेल आईडी यूज़ करना और रेफरल कोड ये वाला यूज़ करना, ठीक है। जो पहले आपने ईमेल आईडी यूज़ की थी पुराने वाले अकाउंट में Delta Exchange के, वो वाली ईमेल आईडी यूज़ मत करना, न्यू ईमेल आईडी यूज़ करना और ये रेफरल कोड सब लोग ज़रूर यूज़ करना अगर आपको एक्सेस चाहिए, ठीक है। फिर कुछ फंड्स वगैरह ऐड कर लेना एंड उसके बाद ये फॉर्म फिल करके मुझे Telegram पे मैसेज कर देना और थोड़ा वेट कर लेना, ठीक है। आपको ऐड उसमें क्रिप्टो ग्रुप में कर दूंगा मैं। बाकी जो Delta Exchange है जहाँ पे हम trade कर रहे हैं, तो सिंपल से रीजंस हैं इसको यूज़ करने के। देखो क्रिप्टो में option trading, फ्यूचर trading करनी है तो सारे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, बट सब में नहीं है ये फीचर अवेलेबल जहाँ पे आप क्रिप्टो में ऑप्शन या फ्यूचर trading कर पाओ, राइट। सो कुछ ही प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल हैं, बट अगर किसी पे है भी तो वहाँ पे स्प्रेड वगैरह बहुत ज़्यादा होता है। स्प्रेड मतलब जो जब हम trade लेते हैं तो उसमें अचानक से लॉस दिखने लगता है, आप लोगों ने नोटिस किया होगा, राइट। उसमें अचानक से बहुत बड़ा लॉस दिखने लगता है जब भी हम trade लेते हैं, तो वो स्प्रेड की वजह से होता है।
सो वो बाकी सारे प्लेटफॉर्म पे बहुत ज़्यादा होता है एंड लिक्विडिटी वगैरह का इशू होता है। फंड्स को डिपॉजिट करना, विड्रॉ करना ए, एक मेजर टास्क होता है, उसमें फंड्स जो है फंसने के चांसेस होते हैं, बहुत रिस्की होता है। तो Delta Exchange पे ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं। Delta Exchange में क्या है, अपने सारे फीचर्स हैं, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस trade करने के स्प्रेड बहुत कम है। मैं यूज़ करता हूँ, आप लोग यूज़ कर रहे हो, जो लोग उनको पता है, तो इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। तो बार बार आप लोग पूछते हो तो बताने का ये मेरा रीज़न है। फंड्स को डिपॉजिट करना, विड्रॉ करना सेम बहुत ही सिंपल तरीके से हो जाता है। डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में अपना विड्रॉ कर सकते हैं हम लोग फंड्स, ठीक है, तो सेफ तरीके से। तो थर्ड पार्टी पी टू पी वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती, जिसकी वजह से सेफ रहता है। अगर आपको क्रिप्टो में trading सीखनी है तो मैंने अपने चैनल पे फ्री कोर्स प्रोवाइड किया हुआ है। सो अगर आप इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे, तो प्लेलिस्ट पे अगर आप जाओगे यहाँ पे, तो आपके सामने ये वाला, ये वाली प्लेलिस्ट दिखेगी, crypto options trading free course. इस प्लेलिस्ट को देख लेना, ए टू जेड जो भी चीज़ें आपको रिक्वायर्ड हैं क्रिप्टो में ऑप्शन एंड फ्यूचर्स के लिए, सब कुछ मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर रखा है ए टू जेड। तो इसको आपको देखने के बाद कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ इसके अंदर एक्सप्लेन्ड है। stock market एंड इसमें डिफरेंसेस क्या हैं, क्या दूसरी चीज़ें यहाँ पे एक्स्ट्रा है, क्या कम है, प्लस ऑप्शन बाइंग सेलिंग कैसे करनी है, ए टू जेड डिटेल में मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आप देखोगे समझ में आ जाएगा, पाँच छः वीडियोज़ हैं, देख लेना अच्छे से। प्लस इसको लॉग इन करके और कैसे क्या करना है वो सब कुछ, इसको कैसे यूज़ करना है Delta Exchange को trade करने के लिए, वो भी इसमें एक्सप्लेन है। तो देखोगे फ्री में सब कुछ यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है। तो ये था कल के लिए प्लान। सो bank nifty का भी मैं trade नहीं दे रहा हूँ कल।